नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut की इस लाइव क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज history का एक नया चैप्टर हम शुरू कर रहे हैं और इस चैप्टर का नाम है औद्योगिक क्रांति। क्लास 11th की history का चैप्टर है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है और ये एक चैप्टर आपने क्लास टेंथ में ही पढ़ा होगा और अब हम फिर से पढ़ रहे हैं चैप्टर, है ना, औद्योगिक क्रांति। तो फटाफट से आ जाइए और फटाफट से आगे जो है इस क्लास को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। आ जाओ आ जाओ, फटाफट से आ जाओ। हेलो बेटा, हेलो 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 एवरीवन, आ जाओ आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। औद्योगिक क्रांति। अच्छा, क्लास टेंथ की मैं बात करूं तो क्लास टेंथ में भी आपने एक चैप्टर पढ़ा था। क्लास टेंथ में आपने कौन सा चैप्टर पढ़ा था भाई? तो क्लास टेंथ में आपने चैप्टर पढ़ा था एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, औद्योगिक क्रांति का युग। और उसमें भी आपने कई सारी चीज़ें जानी, <clears throat> औद्योगिक क्रांति के बारे में जाना। तो औद्योगिक क्रांति के बारे में अगर हम बात करूं तो इसकी शुरुआत जो है वो कहाँ से हुई थी, तो ये आपने क्लास टेंथ में जान लिया। इसकी शुरुआत जो है, इसका मुख्य केंद्र जो है ये यूरोप को माना जाता है। यूरोप में भी हम बात करें तो इंग्लैंड, ब्रिटेन की हम बात करें, ब्रिटेन को माना जाता है। औद्योगिक क्रांति का मतलब क्या था भाई? तो औद्योगिक क्रांति का मतलब ये था कि देखो, औद्योगिक क्रांति दो एक दो चीजें होती हैं। एक तो आदि औद्योगिकरण, आदि औद्योगिकरण मतलब औद्योगिकरण से पहले चीजें कैसी चल रही थी, तो उससे पहले चीजें कैसी चल रही थी। उससे पहले क्या होता था, कोई भी फैक्ट्री नहीं हुआ करती थी। फैक्ट्री मतलब क्या? फैक्ट्री का मतलब होता है कोई भी एक जगह जहां पर सारे जो वर्कर्स हैं, सारे जो श्रमिक हैं, वो एक जगह काम कर रहे हैं। हर चीज जो है उस छत के नीचे ही हो रही है। कोई भी उत्पादन बन रहा है, अगर उससे संबंधित एक एक चीज जो है एक छत के नीचे हो रही है। और हम क्या कर रहे हैं, हम मजदूरों का ज़्यादा इस्तेमाल ना करके मशीनों का इस्तेमाल कर रहे हैं। पहले क्या था, पहले ऐसे नहीं हुआ करता था। जैसे पहले हम बात करें कपड़ा कपड़ा उद्योग की हम बात करें तो कताई कहीं और होती थी, सिलाई कहीं और होती थी, बुनाई कहीं और होती थी, तो सब अलग अलग जगह हुआ करता था। लेकिन जब औद्योगिक क्रांति हुई तो सारी चीज़ें जो है एक छत के नीचे होने लगी। तो इस समय काल को ही हमने क्या नाम दे दिया, औद्योगिक क्रांति। और इसमें एक बहुत सबसे बड़ा जो चेंज दिखा वो था भाई तकनीक रूप। तकनीक यानी कि यहाँ पर बड़ी बड़ी मशीनें आ जाती हैं, मशीनों से जो है यहाँ पर उत्पादन होने लगता है, स्टीम इंजन का आविष्कार हो जाता है, स्टीम यानी मशीन का आविष्कार हो जाता है, और यहाँ पर मशीनों से जो है यहाँ पर चीज़ें बनने लगती हैं, ठीक है ना। तो हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई इतिहास होता है, इसमें भी जो है हम इन सारी चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं, ठीक है। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा बात कर लेते हैं औद्योगिक क्रांति के बारे में। तो देखो, ब्रिटेन में जो है 1780 के दशक में, कब की बात है ये? 1780, 1780 के दशक और 1850 के दशक के बीच जो है उद्योग और अर्थव्यवस्था का जो रूपांतरण हुआ उसे जो है प्रथम औद्योगिकरण क्रांति कहा जा सकता है। मतलब आप बोल सकते हो कि देखो अठारह सत्रह सौ अस्सी के दशक में जो चेंज हुआ भाई, उद्योग में जो बहुत बड़ा जो उद्योग में बहुत बड़ा जो बदलाव नजर आया है ना। और ये कब तक चला भाई? तो इसको पैर पसारने में करीबन जो है सत्तर अस्सी साल लग गए। ऐसा नहीं है कि भाई औद्योगिकरण को लोगों ने एकदम से अपना लिया। उन्नीसवीं सदी के बाद जो है जाके ठीक से इसने अपने पैर पसारे। स्टार्टिंग में तो लोगों ने इसे अपना ही नहीं, अपनाना ही जरूरी नहीं समझा, क्योंकि उस टाइम पर बेरोजगारी बहुत ज़्यादा थी, लोग मशीन खरीदने को राजी थे नहीं। लेकिन धीरे धीरे आप देखोगे सौ डेढ़ सौ साल बाद ये बहुत अच्छे से जो है इसने पैर पसार लिए। आज के टाइम पे आप देखते हो जितनी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं, उन सारी फैक्ट्रियों में जो है चीज़ें ज़्यादातर मशीन से ही बनती हैं।
बदलाव तो आया है ना। तो यहाँ पर जो उद्योग और अर्थव्यवस्था में जो है चेंज हुआ, रूपांतरण हुआ, उसकी बात कर रहे हैं। और यहाँ पे औद्योगिक क्रांति से ना सिर्फ अर्थव्यवस्था में चेंज आया, यहाँ पे आप देखोगे कि नया वर्ग भी निकल के आता है। सारी चीजें जुड़ी हुई हैं भाई, सोचो नया वर्ग कौन सा निकल के आता है, मध्यम वर्ग निकल के आता है। कुछ लोग जो है पैसा कमा लेते हैं उद्योग करके, उन पे पैसा आ जाता है, तो एक नया वर्ग, मध्यम वर्ग, मिडिल क्लास सोसाइटी निकल के आती है। और इस मिडिल क्लास सोसाइटी ने ही क्या किया था भाई, उदारवाद जो था, राष्ट्रवाद जो था, यह आंदोलन किए। तभी आप आज देख रहे हो तो हर चीज जुड़ी हुई है और उसमें जो है औद्योगिक क्रांति का जो है बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो ना सिर्फ औद्योगिक क्रांति ने अर्थव्यवस्था में बदलाव किए, है ना, ना उद्योग में बदलाव किए, उसके अलावा भी कई सारी चीजों में आप देखोगे, महिलाओं की हम बात करें तो महिलाओं का जो है काम करना, है ना, उसमें भी जो है औद्योगिकरण का बहुत बड़ा रोल रहा है। आज के टाइम पर महिलाएं देखो काम कर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं औद्योगिकरण का भी महिलाओं की ग्रोथ में भी बहुत बड़ा हिस्सा रहा है। ठीक है, दूसरी औद्योगिक क्रांति जो है 1850 के दशक के बाद आई और उसमें जो है रासायनिक और बिजली जैसे नए औद्योगिक क्षेत्रों का विस्तार हुआ। अच्छा देखिए, यहाँ पे औद्योगिक क्रांति को भी दो भागों में बांट लिया। पहला भाग ये था जब उद्योग में अर्थव्यवस्था में एक चेंज नजर आया यहाँ पर। फिर यहाँ पर औद्योगिक क्रांति की बात करें 1850 के दशक में, 1850 के दशक के बाद यहाँ पर फिर आप देखोगे यहाँ पर रसायन और बिजली जैसे नए औद्योगिक क्षेत्रों में विस्तार हुआ। आप देखोगे यहाँ पर फिर जो ये थॉमस एडिसन जो होते हैं, बिजली का बल्ब बना देते हैं, बिजली बन जाती है, एसी करंट डीसी करंट बन जाता है। जब बिजली बन जाती है, ऊर्जा बन जाती है, फिर देखो बहुत सारे बदलाव यहाँ पर नजर होंगे। हर चीज़ को जो है मशीन से बनाया जाने लगा, हर चीज़ को बिजली से बनाया जाने लगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो उस टाइम पर हो रही थी। हम बात कर लेते हैं तो औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग, इसका हम प्रयोग क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, तो इसकी बात कर लेते हैं। तो देखो इस शब्द का प्रयोग जो है यूरोपीय विद्वानों जैसे किसने किया था सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है जॉर्जेस मिशले, फ्रांस के थे, है ना, जॉर्जेस मिशले ने जो है इस शब्द का इस्तेमाल किया था। और यहाँ पे <clears throat> फ्राइड्रिक फ्राइड्रिक एंजल्स जर्मनी के थे, इन दोनों ने किया था, द्वारा जो है किया गया था। अंग्रेजी में इस शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम दार्शनिक एवं अर्थशास्त्री आर्नोल्ड टॉयनबी द्वारा जो है किया गया था। इंग्लिश की हम बात करें तो, है ना, इन्होंने अपनी अपनी फ्रेंच भाषा में इन्होंने बोल दिया होगा, इन्होंने जर्मन भाषा में बोल दिया होगा, लेकिन अंग्रेजी शब्द का प्रयोग हम बात करें, अंग्रेजी की बात करें तो औद्योगिक क्रांति जो है, industrial revolution जो है, ये शब्द का प्रयोग जो है किसके द्वारा किया गया? एक बहुत बड़े दार्शनिक थे, एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री थे जिनका नाम था आर्नोल्ड, ठीक है, इनके द्वारा जो है किया गया था, है ना, द्वारा उन परिवर्तनों का वर्णन करने के लिए किया गया जो ब्रिटेन के औद्योगिक विकास में जो है 1760 और 1820 के बीच में हुए। मतलब जो भी उद्योग में बदलाव नजर आए, कहां पर? यूरोप में, यूरोप में भी कहां पर? ब्रिटेन में। ये वही ब्रिटेन है इसने हमें गुलाम बनाया था। तो जो भी उद्योग में रूपांतरण हुआ, बदलाव नजर आए, उसको इस्तेमाल किया गया, है ना, इस शब्द का। क्रांति शब्द का हम प्रयोग कब करते हैं? तो क्रांति का मतलब होता है बदलाव, जब किसी भी चीज में बड़े स्केल पर बदलाव आ जाते हैं, तो हम बदलाव बोल देते हैं, जैसे हम बोले हैं ग्रीन रिवोल्यूशन, हरित क्रांति, श्वेत क्रांति। तो ये क्रांति क्या होती है? बदलाव, बहुत बड़ा बदलाव, है ना, एक मेजर स्केल पे जो बदलाव होता है। ब्रिटेन जो है पहला देश था जिसने जो है सर्वप्रथम औद्योगिक औद्योगिकरण का जो अनुभव किया। मैंने बोल दिया आपको ये चीज़ जो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। सबसे पहले सर्वप्रथम जो है कहाँ आया था? तो ब्रिटेन में आया था। इसके कारण जो है ब्रिटेन की जो है राजनीतिक व्यवस्था, कानून व्यवस्था, मुद्रा प्रणाली, बाजार व्यवस्था, एक ही प्रकार की मुद्रा का प्रयोग, है ना। तो इसमें बहुत सारे बदलाव देखे, राजनीतिक व्यवस्था बदल गई भाई, है ना, कानून व्यवस्था में भी बदलाव आए, मुद्रा प्रणाली, बाजार व्यवस्था, ये सब में जो है यहाँ पर थोड़ा सा एक ही प्रकार की मुद्रा का इस्तेमाल, तो ये सब होने लगा। औद्योगिक क्रांति के सकारात्मक प्रभाव, अब यहाँ पर जो सकारात्मक प्रभाव जो थे औद्योगिक क्रांति के, जो पॉजिटिव इफेक्ट्स जो थे उसके बारे में बात करेंगे, फिर हम नेगेटिव के बारे में बात करेंगे, दोनों के बारे में बात करेंगे, ठीक है, क्लियर हुआ। तो देखो औद्योगिक क्रांति से जो है नई नई मशीनों का जो आविष्कार हुआ, उत्पादन में मशीनों का प्रयोग होने से मानव को जो है भारी कामों से छुटकारा मिला। औद्योगिक क्रांति से जो है यातायात व संचार के साधनों के नए नए आविष्कार हुए। पहला क्या बताया जा रहा है, औद्योगिक क्रांति से नई नई मशीनों का आविष्कार हुआ, ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया भाई। अब जो है चीजें मशीनों से बन रही थी। उत्पादन में जो है मशीनों का प्रयोग होने से मानव को जो है भारी कामों का छुटकारा मिला। अब जहां जो है एक चीज में दस लोग लगे हुए थे, वहां एक चीज में सिर्फ एक या दो लोगों की जरूरत पड़ती थी, क्योंकि बाकी का काम जो है मशीन संभाल रही थी। औद्योगिक क्रांति से यातायात व संचार के साधनों के नए नए आविष्कार हुए। जैसे आप देखोगे रेलवे, रेल, रेल आ गई भाई। अब रेल आ गई तो उससे क्या हुआ कि दूर दराज जहां पर खेती हो रही है, जहां पर गेहूं, चना, मक्का, दाल इनकी खेती हो रही है, उन्हें जो है बंदरगाह तक पहुंचाने के लिए रेल, रेल की बड़ी बड़ी पटरियां बिछा दी गई। अब भारी संख्या में जो हम रेल के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह सामान ढो सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे यातायात के और संचार, संचार में आप देखोगे टेलीग्राफ वगैरह आ गया, फिर बाद में फोन आ जाते हैं, नए नए आविष्कार हुए। परिवहन की जो है तीव्रगामी साधनों से जो है समय और दूरी पर जो है मनुष्य ने विजय हासिल कर ली, समय पर भी और दूरी पर भी। फिर बाद में आप देखोगे यहाँ पे एरोप्लेन आ जाएंगे, वो तो और ही तेज दौड़ेगा। औद्योगिक क्रांति के जो है फलस्वरूप मनुष्य के आराम व सुख की वस्तुएं सस्ती कीमतों पर जो है आम व्यक्तियों को मिलने लगी। फिर आप देखोगे कि नई नई कंपनियां आएंगी भाई, और ये नई नई जो कंपनियां होंगी ये विज्ञापन भी करेंगी और अपने प्रोडक्ट्स को जो है, ठीक है ना, अच्छा बनाने की कोशिश करेंगी। इससे क्या होगा, मनुष्य का जो जीवन होगा ये थोड़ा सा और आसान हो जाएगा, मनुष्य के जीवन को जो है आसान बनाएंगी। ऐसी बहुत सारी वस्तुएं आती हैं भाई जो मनुष्य के जीवन को आसान बना देती हैं। कच्चे माल की मांग बढ़ने के कारण जो है कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी सुधार हुए। आप देखोगे यहाँ पर कपास, अब जैसे मान के चलो जब industrial revolution आया तो यहाँ पे बहुत बड़ी मात्रा में जो है प्रोडक्शन हुआ, उत्पादन बढ़ा, पॉपुलेशन भी बढ़ रही थी, तो यहाँ पर जो कपास की मांग है वो भी बढ़ रही थी, कच्चे माल की मांग बढ़ रही थी, है ना। बैंकिंग प्रणाली के जो विकास हुआ, एक अलग ही बैंकिंग व्यवस्था जो है ये लागू हुई, बड़े बड़े बैंक उभर के आएंगे सामने। अब थोड़ा सा यहाँ पर नकारात्मक प्रभाव के बारे में बात कर लेते हैं, आखिरी टॉपिक है, इसके बाद जो है हम क्लास को खत्म करेंगे, ठीक है। चलिए, तो नकारात्मक प्रभाव क्या क्या थे इसके बारे में थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं।
तो पहला है ग्रामीण लोगों का जो है रोजगार की तलाश में शहरों में आगमन। अब यहाँ पे क्या हुआ देखो, अब यहाँ पे हुआ ये कि जो ग्रामीण में लोग थे भाई, जब वो रोजगार की तलाश में, जैसे पहले क्या था मैंने बताया था, याद करो क्लास टेंथ में आपने पढ़ा होगा कि पहले औद्योगिकरण से पहले आदि औद्योगिकरण में होता क्या था भाई कि जो शहर में व्यापारी होते थे गाँव में जाया करते थे और गाँव में जो है लोगों को काम भी दिया करते थे, है ना। और उनके पास इतनी ज़्यादा खेती वगैरह हुआ नहीं करती थी उस टाइम पे, सामंतवादी सिस्टम चलता था भाई, बड़े बड़े जमींदारों के हाथ में जो है ज़्यादातर ज़मीन थी। तो ये क्या करते थे बेसिकली, थोड़ा बहुत खेती करते थे, फिर ये अपने घर पे काम कर लिया करते थे। अब क्या भाई, अब फैक्ट्रियाँ लग गई बड़ी बड़ी, अब एक ही जगह जो है यहाँ पर शहरों में फैक्ट्रियाँ लग गई, एक ही जगह हर काम हो रहा है। अब जो गाँव में जो किसान थे, ग्रामीण लोग जो लोग थे, वो रोजगार की तलाश में जो है उनके पास कुछ था तो है नहीं, कुछ था नहीं उनके पास, है ना। तो अपने जीवन के लिए, जीवन यापन के लिए जो है वो शहरों में आने लगे। शहरों में जो है अत्यधिक जनसंख्या के कारण जो है स्वास्थ्य, शिक्षा, पेयजल और आवास की समस्या हुई। जनसंख्या बहुत ज़्यादा थी उस टाइम पर, जनसंख्या बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ रही थी। अब भाई जनसंख्या जब बढ़ती है तो चीज़ों की मांग भी बढ़ जाती है, तो उसी के लिए जो यहाँ पर चीज़ों की मांग बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। स्वास्थ्य की हम बात करें, शिक्षा की बात करें, आवास, आवास मतलब रहने की व्यवस्था की बात करें हम, तो ये सब जो है बहुत ज़्यादा महंगा हो गया था। ठीक है, स्त्री, स्त्रियों व पुरुषों का जो है शोषण होने के कारण जो है स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव। तो यहाँ पे आप देखोगे, इसी में देखोगे आप कि बड़े बड़े जो पूंजीपति जो है, है ना, बड़े बड़े पूंजीपति जो हैं वो आके क्या करेंगे भाई, वो शोषण करना शुरू करेंगे। किसका शोषण करना शुरू करेंगे? श्रमिकों का जो है शोषण करना शुरू करेंगे। अब यहाँ पे एक नया वर्ग निकल के आएगा, पूंजीपति वर्ग, है ना, और दूसरा वर्ग निकल के आएगा श्रमिक वर्ग। और पूंजीपति और श्रमिक, तो हमारा जो समाज जो है ना हमेशा से ही जो है दो भागों में विभाजित रहा है। जैसे पहले सामंतवाद थे और उनके अंडर में जो गरीब किसान है वो आया करते थे, पहले गुलाम हुआ करते थे, उनके उनके जो मालिक हुआ करते थे। अब क्या था, अब जो है एक नया वर्ग निकल के आया पूंजीपत, और एक और नया निकल के आया श्रमिक वर्ग। इन दोनों के बीच में टकराव होंगे, है ना। घरेलू और कुटीर उद्योग जो धंधों का समाप्त होना। अब जो घरेलू कुटीर हिंदू जो धंधे जो थे, जो हाथों से बनाया करते थे चीज़ों को, वो समाप्त हो गए भाई, क्योंकि मशीनों से बनी हुई जो चीज़ें थी वो बहुत ज़्यादा सस्ती थी, तो टिक नहीं पाए उनके आगे। समाज दो वर्गों में विभाजित हो गया, उद्योगपति और सर्वहारा। समझ में आ गया? उद्योगपति मतलब पूंजीपति वर्ग जो है, जिनके पास पैसा बहुत है। उत्पीड़न कौन किसका करेगा? तो उद्योगपति जो वर्ग है वो सर्वहारा वर्ग का जो है उत्पीड़न करना शुरू करेगा। तो ये सारे जो बदलाव हैं वो आपने देखे। और अब जो हमारा नया टॉपिक है वो है कृषि क्रांति के प्रमुख कारण, है ना। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कृषि के बारे में, ठीक है। अब हम किसके बारे में बात करेंगे? कृषि के बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा चैप्टर हमने पढ़ भी लिया था, इसमें और ज़्यादा जो है अच्छे से पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो देखो यहाँ पर ब्रिटेन में आए जो है औद्योगिक क्रांति के कारण नए कल पुर्जों का जो है बाढ़ सी आ गई थी, इसका फायदा जो है कृषि क्षेत्र को हुआ। अब देखो ब्रिटेन में क्या हुआ, ब्रिटेन में जो है औद्योगिक क्रांति आई, है ना। ब्रिटेन में क्या आई भाई? औद्योगिक क्रांति आई। अरे ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति आई तो उसका सीधा सीधा असर जो है किस पे दिखा? कृषि क्षेत्र पे। क्योंकि यहाँ पर एक चीज और देखी गई है ना, एक चीज क्या देखी गई, क्रांति जब आई तो उस समय देखा गया कि भाई जो टेक्नोलॉजी जो थी, तकनीक जो थी, प्रौद्योगिकी जो थी, वो बहुत आगे बढ़ रही थी, है ना। और इस तकनीक का, इस प्रौद्योगिकी का फायदा जो है किसने उठाया भाई? कृषि क्षेत्र ने भरपूर तरीके से उठाया। लोगों के जो है नए विकल्प मिले और वस्तुओं के बिक्री के लिए जो है बाजार का विस्तार हुआ। अब लोग जो थे, और हाँ दूसरी चीज क्या थी कि जो लोग जो है बहुत ज़्यादातर मतलब कृषि में थे, है ना, उन्हें बहुत सारे विकल्प मिल गए, बाहर की कंपनियाँ आ गई, है ना, जो डिमांड थी बढ़ गई। जैसे आप देखोगे बिस्किट वगैरह, बड़े बड़े मतलब जो स्नैक्स वगैरह हो गए, खाने पीने की जो चीज़ें हो गई, उन्हें आप पैकेट में बंद करके बेचा जाने लगा। तो देखो यहाँ पर नए नए अवसर प्राप्त हुए और जब नए नए विकल्प मिले, नए नए अवसर बने, तो इन सब की जो है बिक्री भी अच्छी से होती थी। बड़े जमींदारों ने अब जो है अपनी ही संपत्तियों के आसपास जो है छोटे छोटे खेत खरीद लिए और गाँव के सार्वजनिक जमीनों को जो है घेर लिया, है ना। भू संप्रदाय जो बढ़ने से खाद्य उत्पादन में जो है भारी वृद्धि हुई। और यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जैसे कि आपको पता होना चाहिए पॉपुलेशन बहुत बढ़ रही थी, जनसंख्या जो है वो अलग ही स्तर पर जो है बढ़ रही थी। जब जनसंख्या बढ़ी तो यहाँ पर क्या होता है भाई, जब जनसंख्या बढ़ जाती है तो यहाँ पर, और जब भू संपदाएं बढ़ जाती हैं तो यहाँ पर जो प्रोडक्शन होता है, जो उत्पादन होता है खाने पीने की चीज़ों का, वो भी बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी जो चीज़ें उस टाइम पर हो रही थी। ब्रिटेन के जो है तीन हिस्से और उसकी विशेषताएं। तो देखो यहाँ पर ब्रिटेन के जो तीन हिस्से हैं, जैसे हम बात करें ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन में जैसे आज का स्कॉटलैंड है, स्कॉटिश बोलते हैं इसे, नीदरलैंड जो है, है ना, नीचे जो वेल्स पड़ता है वो, इंग्लैंड भी, ये सब जो है किसका किसका पार्ट है, ब्रिटेन का ही पार्ट है। और याद रखना ये वही ब्रिटेन है जिसने हम भारतीयों पर, हम हम भारतीयों को जो अपना गुलाम बनाया था, ये वही ब्रिटेन है, ठीक है। तो देखो इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, ये ब्रिटेन के तीन हिस्से हैं जिस पर जो है एक ही राजतंत्र का जो अर्थात सम्राट का शासन। ये आपको पता होना चाहिए, तो आपको टेंथ में ही पता लग गया होगा। जो चैप्टर है हमारा यूरोप में, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, है ना। अब इसकी विशेषताएं क्या थी, देखो संपूर्ण राज्य में जो है एक ही कानून व्यवस्था थी, सबसे बड़ी बात यह है। इनके में जो संसदीय प्रणाली जो सिस्टम है भाई वो बहुत पहले आ गया था, है ना। पूरे राज्य की हम बात करें तो यहाँ पर कानून व्यवस्था एक जैसी थी, एक ही जो है सिक्का जो है अर्थात मुद्रा पाई जाती थी। पूरे अगर हम बात करें इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड, यानी कि पूरे ब्रिटेन की बात करें, यहाँ पर मुद्रा भी जो है एक जैसी चलती थी जैसा आज के टाइम पर चलती है। इन तीनों राज्यों के लिए जो है एक ही बाजार व्यवस्था थी, जिससे जो है व्यापार करने वालों को जो है एक राज्य से दूसरे राज्य में जो है व्यापार करने पर अलग अलग से अलग अलग से कर नहीं देना पड़ता था। अब ऐसा सिस्टम नहीं था कि अगर तुम मान के चलो इंग्लैंड से वेल्स में जा रहे हो, वेल्स से स्कॉटलैंड में जा रहे हो, तो तुम्हें अलग कर देना पड़ेगा, कर नहीं देना, कर एक ही लगेगा। और तीनों का जो बाजार था, इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, इन तीनों का बाजार एक ही था, तो इन्हें काफ़ी फायदे भी मिले। इनके जो उद्योगपति थे उनका जो उद्योग था उन्हें काफ़ी वृद्धि मिली इन सारी चीज़ों की वजह से, ठीक है। अब ये तो रिपीट हो गया I guess. हाँ, पिटवा लोहे का विकास, तो भाई पिटवा लोहे की बात हो रही है यहाँ पर। तो देखो द्वितीय जैसे हम बात करें द्वितीय डर्बी की हम बात करें द्वारा जो है डलवा लोहे से पिटवा लोहे का विकास हुआ, है ना। और यहाँ पर तृतीय डर्बी ने जो है सत्रह सौ उन्यासी में जो है विश्व का पहला लोहे का जो है पुल बनाया। पहला लोहे का पुल किसने बनाया था भाई, ये याद रख लेना, तृतीय डर्बी ने जो है सत्रह सौ उन्यासी में जो है लोहे का पुल बनाया था, ठीक है। क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ फटाफट से, हाँ या ना, हाँ या ना, फटाफट से बताओ। चलो ठीक है, अब अब बढ़ गए, ठीक है। अब हाँ देख रहे हैं, देख रहे हैं सर, पिटवा लोहा क्या है, सुनो सुनो, पिटवा लोहा देखो, पिटवा लोहा वो लोहा होता है जिसमें जो है कार्बन की मात्रा थोड़ी कम होती है, और जो डलुआ लोहा होता है उसमें कार्बन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो यही होता है बेसिकली पिटवा लोहा और डलुआ लोहा। क्लियर है? ठीक है या नहीं है? फटाफट से बताओ, हाँ या ना, यही है।
चलिए ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। पिटवा लोहे का विकास, पिटवा लोहे का विकास कैसे हुआ, तो धरती ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है ना, डलवा लोहा में ज़्यादा होती है, कार्बन मात्रा जो है डलवा लोहे में ज़्यादा होती है, है ना, और इसको जो है पकाकर, इसको पकाकर भट्टी में पटाकर पकाकर जो है बनाया जाता है इसे। औद्योगिक क्रांति का जो है औरतों और बच्चों के जीवन पर प्रभाव, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि भाई औद्योगिक क्रांति हुई तो उसने सबके जीवन को जो अफेक्ट किया, किसी ना किसी के जीवन को, सबके जीवन को जो है कैसे भी ना कैसे भी करके अफेक्ट किया, प्रभावित किया, उसके बारे में थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं। तो देखो औद्योगिक क्रांति में जो महिलाएं थी और बच्चों और बच्चे थे, महिलाएं थी, इन पर क्या असर पड़ा उसकी बात करते हैं। तो उच्च वर्ग की महिलाओं का जीवन जो अधिक सुविधापूर्ण था तथा आनंददायक, इसके विपरीत जो है निम्न वर्ग की महिलाओं का जीवन जो संघर्षपूर्ण था। ये तो हमेशा से होता आ रहा है। जो भाई अमीर राजघराने की महिलाएं थी, उनका जो जीवन था भाई वो बहुत सारा, वो बहुत आप आप बोल सकते हो आरामदेह था। लेकिन हम बात करें गरीब महिलाओं की, बेचारे उन्हें काम करना पड़ता था, तो उनका जो जीवन था वो ज़्यादा संघर्षपूर्ण था। पुरुषों की अपेक्षा जो है महिलाएं ज़्यादा काम करती थी भाई, है ना, मजदूरी, और हाँ ज़्यादा काम भी करती थी, प्लस उन्हें मजदूरी भी कम मिला करती थी, इन्हें पगार जो है वो भी कम मिलती थी एज कंपेयर टू मैन, है ना, पुरुषों से कंपेयर करें तो। महिलाओं को जो है काम निम्नतम जो है परिस्थितियों में करना पड़ता था, मतलब बहुत बेकार परिस्थितियों में, निम्नतम परिस्थिति मतलब बहुत बेकार कंडीशंस में जो है इन्हें काम करना पड़ता था। महिलाओं को जो है स्वास्थ्य संबंधी अनेक समस्याओं का जो है सामना भी करना पड़ता था। महिलाओं को जो है वित्तीय स्वतंत्रता मिली, आत्मसम्मान में वृद्धि, है ना। <clears throat> हाँ, यहाँ पे ये थोड़ा सा ये एक जो अच्छी चीज़ हुई वो क्या हुई कि अच्छी चीज़ ये हुई कि महिलाओं को ना वित्तीय स्वतंत्रता मिल गई, मतलब वो इंडिपेंडेंट होगी, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो गई। ये टर्म आपने बहुत सुना होगा, वित्तीय रूप से स्वतंत्र हो गई, मतलब पैसे आने लगे, है ना, और जो है थोड़ा सा उन्हें आत्मसम्मान में जो है वृद्धि भी हुई। जब भाई लोग कमाने लगते हैं ना, पैसा जब आने लगता है तो जैसे आपके घर में भी जब पैसा आने लगेगा, आप चमक कमाने लगोगे तो घर वालों के बिल्कुल जो उनका जो व्यवहार होगा आपको लेके बिल्कुल बदल जाएगा, है ना। तो ये होता है बेसिकली, है ना, ये होता है, एक है फैक्टर है, ये कड़वा सच है, एक्सेप्ट कर लो जितना जल्दी हो सके कि जब आप कमाने लगते हो, पैसा आने लगता है, तो आपकी जो रेस्पेक्ट होती है, सेल्फ रेस्पेक्ट जो होती है, या फिर जो सामने वाले की नज़रों में रेस्पेक्ट होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। <clears throat> ये सारी चीज़ें हो गई। काम की जो है घटिया परिस्थितियों के बारे में जो है कम आंदोलित है। बच्चों को, बच्चों के बाल मशीनों में जो है फंस जाने जाना जो है उनके हाथ कुचल जाने जाते थे। म, मशीनों में जो है गिरकर बच्चों की मौत मुंह तक जो है जल जाते थे। मतलब बच्चों से भी काम करवाया जा रहा है, यहाँ पे बात हो रही है कि बच्चों से भी जो है यहाँ पर काम करवाया जा रहा है, है ना। और कभी कभी क्या होता था भाई, जो बाल बच्चे हैं, है ना, जो छोटे छोटे बच्चे जो हैं बेसिकली, वो कभी कभी उनके हाथ जो है मशीनों में फंस जाया करते थे, कुचल जाया करते थे, है ना। मशीन, बड़ी बड़ी मशीनें हुआ करती थी, उनसे गिरकर बच्चों की मौत भी हो जाया करती थी। कोयला खानों में रास्ता संकरा होने के कारण जो बच्चों को भेजते थे, जिससे जो है दुर्घटना का भय भी बना रहता था। मतलब कोयला जो खदानें होती है ना, रैट होल माइनिंग होती है, तो उसमें रास्ते बहुत छोटे छोटे होते हैं, उसमें कोई बड़ा हेल्दी इंसान नहीं जा सकता, तो बच्चों को भेजा जाता था अंदर। तो बच्चों को भेजते थे अंदर, तो दुर्घटना होने का भी जो है यहाँ पर खतरा बना रहता था। तो उस टाइम पर देखो, उस टाइम पर क्या था, दिक्कत ये थी कि देखो औद्योगिक क्रांति तो आ गई थी, लेकिन कोई रूल्स रेगुलेशंस नहीं बने थे, कोई नियम कानून या फिर कोई जो एक्ट जो है नहीं लाया गया था। आज के टाइम पर तो हर चीज़ है कि भाई चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को काम नहीं करवा सकते, ये है वो है है ना। आजकल जो है बहुत सारे कंप्लायंसेज होते हैं, वो करने पड़ते हैं, लेकिन उस टाइम पर जो है इतने ज़्यादा कंप्लायंसेज नहीं करने पड़ते थे। और इसी वजह से जो है जो कंपनियां होती थी, जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज होती थी, ये क्या करती थी बेसिकली, ये जो है शोषण किया करती थी। किसका शोषण किया करती थी यहाँ पर? बच्चों का, औरतों का, महिलाओं का, पुरुषों का। कोई भी वर्किंग आवर डिफाइन नहीं थे भाई, पंद्रह घंटे सोलह घंटे तक काम करवाया जा रहा है। उस टाइम पर सिर्फ एक ही यहाँ पर मोटिव हुआ करता था, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रॉफिट कमाया जाए, ठीक है। तो ये पहले ये औद्योगिक क्रांति में कुछ कमियां जो है मुझे नजर आती हैं। तो I hope आपको ये जो पूरी सारी जो चीज़ें हैं, I hope बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। ये सारी चीज़ें मतलब आपको तो पढ़ने में मज़ा तो आ ही रहा होगा। ये अच्छा चैप्टर है, किसी बोर्ड में है किसी बोर्ड में नहीं है, तो कोई बात नहीं, बस आप पढ़ते रहिएगा और मुस्कुराते रहिएगा, ठीक है ना। तो आज के इस क्लास में ना थोड़ा सा इतना ही पढ़ते हैं हम, तो अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Good bye, take care.